नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम बात करेंगे कि सपने में चींटी को विभिन्न अवस्थाओं में देखने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब आते हैं अपने प्रश्न के उत्तर पर। दोस्तों, स्वप्न विज्ञान के अनुसार सपने में काली चींटी देखना शुभ होता है। अगर कोई व्यक्ति सपने में एक, दो, चार या दस चींटियों को इधर उधर घूमता हुआ देखता है तो यह एक अच्छा सपना होता है। इसका मतलब होता है कि उसे अपने कार्यों में सफलता मिलने वाली है और उसे धन की प्राप्ति भी होने वाली है। दोस्तों, वास्तविक जीवन में भी काली चींटियों का आपके घर में आना शुभ संकेत होता है। काली चींटियों के घर में आने से धन में वृद्धि और रोजगार में उन्नति होती है। लेकिन अगर आप सपने में काली चींटियों का झुंड देखते हैं तो यह परेशानियों और समस्याओं के बढ़ने का संकेत होता है। अगर आप सपने में लाल चींटी देखते हैं तो यह थोड़ा नकारात्मक संकेत होता है। इसका अर्थ होता है कि आपको सावधान हो जाना चाहिए। ऐसा सपना किसी नुकसान या दुर्घटना होने का संकेत होता है। दोस्तों, वास्तविक जीवन में भी लाल चींटियों का आपके घर में आना नकारात्मक संकेत होता है। इसके अलावा अगर आप सपने में हरी चींटी देखते हैं तो यह एक शुभ सपना होता है। ऐसा सपना आपके व्यापार या नौकरी या किसी कार्य में उन्नति होने का संकेत देता है। ऐसा सपना आपकी उन्नति या प्रमोशन होने का संकेत होता है। दोस्तों, अगर आपको सपने में काली चींटी काट लेती है तो यह धन प्राप्ति होने या नौकरी मिलने का संकेत होता है। लेकिन अगर सपने में आपको लाल चींटी काटती है तो यह किसी दुर्घटना के होने का संकेत होता है। इसलिए आपको वाहन चलाते हुए सावधानी बरतनी चाहिए। अगर आप चींटियों को या चींटियों के झुंड को आपस में लड़ते हुए देखते हैं तो यह सपना मुकदमेबाजी या किसी झगड़े में फंसने का संकेत होता है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।